तो compitition तैयारी करने के लिए पिछले 10 सालों का जो मेरा अनुभव है compitition लाइन का, RIM Defence Academy का, rim classes का, वो अनुभव आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं, जिससे आपको भी एक सही गाइडेंस मिल सके। और दोस्तों, समय मत लगाओ ये तय करने में कि आपको क्या करना है, नहीं तो समय ये तय कर देगा कि आपको क्या करना है। तो आप जितना जल्दी हो सके, जिनको जॉब की जरूरत है वो पहले 12वीं के बाद अपनी compitition की तैयारी कर सकते हैं और कॉलेज अपनी प्राइवेट कर सकते हैं। कोई फर्क नहीं होता है रेगुलर कॉलेज में और प्राइवेट कॉलेज में, डिग्री होती है सिर्फ ग्रेजुएशन की, चाहे आप बीए करो, चाहे बीएससी करो, चाहे बीकॉम करो, चाहे आप रेगुलर करो, चाहे प्राइवेट करो, कोई सा भी compitition एग्जाम प्राइवेट डिग्री से भी, रेगुलर डिग्री से भी, बीएससी से भी, बीए से भी, बीकॉम से भी आप आराम से दे सकते हैं। विकल्प बहुत मिलेंगे, विकल्प बहुत मिलेंगे रास्ता भटकाने के लिए, पर संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। RIM Defence Academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence Academy ऐप। नमस्कार, RIM Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant CRPF, आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे नई तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, जो बच्चे सीईटी का एग्जाम दे चुके हैं, चाहे आप राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, चाहे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, सारे बच्चों के लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसमें मैं ये सारी चीजें डिस्कस करूंगा। नई तैयारी की जो शुरुआत करने वाले बच्चे हैं, चाहे वो टेन प्लस टू का एग्जाम दे चुके हैं, चाहे वो ग्रेजुएशन के अंतिम साल में हैं, आपको compitition की तैयारी शुरू करने के लिए कहां से शुरुआत करनी है, सीईटी क्या है और नई सीईटी कब होगी, जो पिछला एग्जाम जिनका अच्छा नहीं हुआ है सीईटी का, या फिर जिन्होंने किसी कारण से सीईटी का एग्जाम नहीं दिया है, तो वो सीईटी क्यों इंपॉर्टेंट है और क्यों एग्जाम देना चाहिए, और बिना सीईटी के हम कौन से एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप सीईटी का एग्जाम नहीं दिया आपने और फिर भी आपके लिए कुछ वैकेंसी ऐसी है जो आप एग्जाम दे सकते हैं। इसके बाद में 12वीं के बाद कौन-कौन से एग्जाम की तैयारी की जा सकती है और 12वीं के बाद कॉलेज करें या compitition की तैयारी करें, इन सारे टॉपिक्स पे मैं डिस्कस करूंगा। जो बच्चे आज पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे आज मुझे पहली बार सुन रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो नियमित मेरे स्टूडेंट हैं वो भी इस जानकारी को ध्यान से सुने, जिससे आपके भी कई डाउट्स क्लियर होंगे। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था तेरे बस का नहीं, अभी उनको भी करके दिखाना है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूं कि नई तैयारी की शुरुआत कैसे करें। अगर आप compitition तैयारी करना चाह रहे हैं तो आपके लिए दो ऑप्शन RIM Defence Academy में हैं। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर से पर जाना है, RIM Defence Academy, और एप्लीकेशन के ऊपर मेरे सारे कोर्सेज दिए हुए हैं, जितने compitition एग्जाम्स आप दे सकते हैं। उनके सबके कोर्सेज अलग-अलग दिए हुए हैं। आप जो भी तैयारी करना चाहते हैं, जिस compitition की तैयारी करना चाहते हैं, उसका आप कोर्स ओपन करिए और उसमें 10 क्लास मेरी बिल्कुल फ्री रखी है। सबसे पहले वो वाली क्लास आप सबसे पहले देखिए। आप कहीं भी किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ने के लिए जा सकते हैं, सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, कहीं भी आप तैयारी कर सकते हैं, लेकिन वो 10 क्लासें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिनमें मैंने ये सारी चीज़ें बताई है कि तैयारी की शुरुआत कैसे करनी होती है, कितने घंटे से पहले शुरुआत होती है, पढ़ाई का टाइम टेबल कैसे बनाना पड़ता है, पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता है, याद कैसे होता है, पेपर कैसा आता है, बुक्स का चुनाव करते समय किन चीज़ों का ध्यान रखना है, Notes कैसे बनाने हैं, रिवीजन कैसे करना होता है, पेपर कैसा आता है, नेगेटिव मार्किंग क्या होती है, मेरिट कैसे बनती है, कौन सी वैकेंसी की का क्या पूरा प्रोसेस होता है। ये सारी वीडियोज है मेरे एप्लीकेशन के ऊपर, तो वो आप पहले देखिए, जिससे आपको किसी की गाइडेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों याद रखना, compitition एग्जाम में आपकी जो पढ़ाई का जो स्टैंडर्ड है वो कोई मायने नहीं रखता है। आप नॉर्मल स्टूडेंट हैं तो भी आप कोई भी compitition पास कर सकते हैं अगर आपको सही गाइडेंस मिलती है। तो compitition में गाइडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप बहुत इंटेलिजेंट रहे स्कूल में, कॉलेज में, तो भी आप बेरोजगार रह सकते हैं, बिना गवर्नमेंट जॉब के रह सकते हैं अगर आपको सही गाइडेंस नहीं है। तो वो गाइडेंस वाले मेरे वीडियो आप एप्लीकेशन पर देख सकते हो या फिर आप यूट्यूब पर देख सकते हो। जो चैनल है अपना rim classes ये वाला, इसको सब्सक्राइब करना है, प्लेलिस्ट में जाना है और प्लेलिस्ट पर एक मेरा अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है टिप्स फॉर स्टूडेंट्स। तो टिप्स फॉर स्टूडेंट्स प्लेलिस्ट में जब आप जाएंगे तो 50 से ज़्यादा वीडियो मेरे उस प्लेलिस्ट में दिए हुए हैं, जिनमें ये सारी जानकारी आपको बिल्कुल फ्री में मिल सकती है। कौन सा सब्जेक्ट आपको कैसे पढ़ना है, मैथ्स कैसे पढ़ना है, रीजनिंग कैसे पढ़ना है, जीके कैसे पढ़ना है, क्या syllabus किस एग्जाम में रहता है, कब उसकी वैकेंसी आती है, क्या-क्या उसके लिए क्वालिफिकेशन होती है, क्या उसकी कट ऑफ रहती है, पहले क्या कट ऑफ रही है, क्या उसका syllabus है, ये सब चीज़ों के वीडियो टिप्स फॉर स्टूडेंट्स और अपनी तैयारी की शुरुआत कर सकते हैं। तो ये CET का क्या है, ये कॉमन एग्जाम पात्रता परीक्षा रखी है राजस्थान सरकार ने, जिसमें 10+2 लेवल की कुछ एग्जाम्स के लिए और ग्रेजुएशन लेवल की एग्जाम्स जो होती हैं उनके लिए CET होगा और ये साल में एक बार होगा। पिछले बार का जो एग्जाम है वो जनवरी और फरवरी में लग चुका है, अब उसका रिजल्ट आ सकता है। रिजल्ट आने के लिए थोड़ा बहुत टाइम और लगेगा, क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा कर्मचारी चयन बोर्ड लगभग समय पर रिजल्ट डिक्लेयर कर रहा है, तो अभी CET का रिजल्ट ही बाकी चल रहा है, वो कभी भी अभी आ सकता है। और वो रिजल्ट आने के बाद में आपकी उस रिजल्ट की जो मान्यता होगी वो एक साल के लिए होती है। तो एक साल के अंदर एक बार एग्जाम करवाना अनिवार्य है और उससे ज्यादा भी करवाया जा सकता है, ये बोर्ड पे डिपेंड करता है। तो अगला जो एग्जाम होगा वो फिर नवंबर दिसंबर के आसपास कराया जा सकता है।
ये संभावना है। तो ये सीईटी वाला एग्जाम जिन बच्चों ने नहीं दिया है वो कौन कौन सा एग्जाम दे सकते हैं, बिना सीईटी के कौन कौन सा एग्जाम दिया जा सकता है। तो जैसे टेंथ पास आरएसी की जो भर्ती होती है राजस्थान पुलिस के साथ, उसमें भी आपको सीईटी से बाहर रखा गया है। इसके अलावा फॉरेस्ट गार्ड की जो नई वैकेंसी आने वाली है उसको भी सीईटी से बाहर रखा गया है। इसके अलावा ग्राम विकास अधिकारी अगर वैकेंसी आती है वीडियो की, उसको भी इस एग्जाम से बाहर रखा गया है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर की तो वो भी सीईटी से बाहर रखा गया है, और अगर आप आरएएस की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी सीईटी से बाहर रखा गया है। इसके अलावा लगभग सारी एग्जाम से वो सीईटी के अंतर्गत आती है। साथ में अगर आपने सीईटी नहीं दिया है या सीईटी में आपका स्कोर अच्छा नहीं हुआ है और फिर भी आप compitition तैयारी करना चाहते हैं तो आप जो सेंट्रल गवर्नमेंट वाली एग्जाम है, जो केंद्र सरकार वाली जो एग्जाम है, जैसे एसएससी की एग्जाम्स हैं, पैरामिलिट्री की एग्जाम्स हैं, आर्मी की एग्जाम है, एयरफोर्स की एग्जाम है, नेवी एनडीए है, ये सारी एग्जाम्स में सीईटी लागू नहीं है, तो यहाँ भी आप अपना भाग्य आजमा सकते हैं। सीईटी के बारे में भी अगर आपको और जानकारी चाहिए, अगर आपको ज्यादा जानकारी नहीं है तो यूट्यूब से सीधा सर्च कर सकते हैं rim classes सीईटी, उसमें मेरे तीन चार वीडियो आएंगे जिसमें मैंने हर चीज बताई है कि सीईटी का syllabus क्या है, कितने बच्चों को सीईटी में पास किया जाएगा, क्या सीईटी होता है, वो पूरी जानकारी आप वहां से भी देख सकते हैं। अब इसके बाद में बारहवीं के बाद में कौन-कौन से एग्जाम आप तैयारी कर सकते हो। अगर आपने इसी साल बारहवीं का एग्जाम दिया है, आपकी एज अगर 18 साल से कम है तो सबसे पहले आप एयरफोर्स की तैयारी कर सकते हैं। जो साइंस वाले बच्चे हैं वो एक्स ग्रुप की कर सकते हैं, जो आर्ट्स वाले बच्चे हैं वो वाई ग्रुप की कर सकते हैं। तो सभी बच्चों के लिए, चाहे कॉमर्स है, चाहे आर्ट्स है, चाहे साइंस है, बारहवीं के बाद 18 साल से कम एज की में आप एयरफोर्स जो साल में दो बार एग्जाम होती है उसका syllabus वगैरह आप अपने चैनल पे जाके वीडियोस में देख सकते हैं और वो आप एग्जाम तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा आप आर्मी की एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं साढ़े सत्रह साल की एज के अंदर। नेवी की कुछ एग्जाम्स हैं उनके भी आप तैयारी कर सकते हैं और वो वीडियोज आप डिटेल में अपने चैनल पर देख सकते हैं। इसके बाद बारहवीं पास के, के बाद आपके लिए सीईटी का एग्जाम की आप पहले तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि जितनी भी वैकेंसी बारहवीं लेवल की होंगी सब में लगभग सीईटी लागू किया गया है। सीईटी का जो syllabus है वो syllabus और compitition एग्जाम का syllabus वो लगभग एक जैसा ही है, कुछ भी अलग नहीं है। इसके अलावा आप किसी भी compitition की तैयारी करते हो तो उसका भी syllabus लगभग सेम ही रहता है। एक सब्जेक्ट जनरल नॉलेज आपको तैयार करना होता है, जिसमें अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का अगर कोई एग्जाम आप दे रहे हो तो भारत का सामान्य ज्ञान, जिसमें history, geography, polity, general science, current affairs. इसके अलावा मैथ्स एक सब्जेक्ट होता है जो टेंथ लेवल का मैथ्स आपको तैयार करना होता है सारे compitition के अंदर, चाहे सीईटी है, चाहे पुलिस है, चाहे एसएससी है, उसमें मैथ्स आपको टेंथ लेवल का पढ़ना पड़ता है। इसके बाद एक रीजनिंग एक सब्जेक्ट होता है जो मैथ्स के जैसा ही है, वो भी आपको तैयार करना होता है। फिर एक लैंग्वेज तैयार करना होता है जिसमें हिंदी या इंग्लिश कई जगह ऑप्शन होता है, कई जगह दोनों ही सब्जेक्ट नहीं होते हैं, और या फिर आप हिंदी या इंग्लिश में से कोई सा एक ले सकते हैं, ऐसे भी ऑप्शन कई जगह होते हैं, या फिर कई जगह या तो इंग्लिश ही होता है या हिंदी होता है, तो वो लैंग्वेज भी आपको तैयार करनी पड़ेगी। सीईटी के अंदर ये कंप्लीट syllabus दिया हुआ है, जीके भी है, मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, कंप्यूटर भी है, साइंस भी है, करंट भी है, हिंदी भी है और इंग्लिश भी है। तो आप आंख बंद करके 12वीं के बाद सीधा सीईटी का आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं और सीईटी की तैयारी अपनी शुरू कर सकते हैं। जब सीईटी आप पास कर लेंगे तो उसके बाद में फिर किसी भी एग्जाम की तरफ आप जा सकते हैं। इसके बाद 12वीं के बाद कॉलेज करें या compitition की तैयारी करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपके लिए इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर अलग-अलग टॉपिक पर भी एक-एक वीडियो और लेके आने वाला हूं आने वाले दिनों में। अभी सिर्फ आपको एक बार ये कॉमन जानकारी दे रहा हूं, इसके बाद हर टॉपिक को अलग-अलग वीडियोज के माध्यम से मैं समझाऊंगा जिसमें और डिटेल्स अपन देखेंगे। आज सिर्फ आपको इतना देखना है कि ये चीजें होती क्या है, आपकी इनमें से कौन सी काम की है, तो ये आप डिसाइड कर लें। उसके बाद आगे आने वाले दिनों में इनकी डिटेल वीडियो आप देखेंगे तो आपको और भी पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो कॉलेज 12वीं के बाद कॉलेज करें या compitition की तैयारी करें, ये सब आपकी आर्थिक स्थिति पे डिपेंड करता है कि आपका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, आपको कॉलेज की परमिशन है या नहीं है। कई बार बेटियों के लिए समस्या होती है कि उनको कॉलेज जाने से रोका जाता है, तो वो 12वीं के बाद वाली तैयारी कर सकती है, साथ में कॉलेज अपनी प्राइवेट कर सकते हैं। जिन बच्चों को जितना जल्दी नौकरी की जरूरत है, कुछ बच्चे हैं जिनके पेरेंट्स सिर्फ ये इंतजार करते हैं कि ये कितना जल्दी गवर्नमेंट जॉब लगे, वो कॉलेज करे नहीं करे बाद की बात है, लेकिन गवर्नमेंट जॉब उनके लिए प्राथमिकता होती है जिनके आर्थिक स्थिति कमजोर होती है, तो उनको फटाफट 12वीं के बाद अपनी compitition तैयारी की तरफ ध्यान देना चाहिए। कॉलेज आप प्राइवेट भी कर सकते हो अगर आप में योग्यता है, अगर आप में काबिलियत है, तो एक गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन करने के बाद आप अपनी ग्रेजुएशन है वो प्राइवेट भी कर सकते हैं और उसके बाद में फिर आप दूसरे जॉब में भी जा सकते हैं। बहुत से ऐसे एग्जाम्पल हैं जिन्होंने 10वीं 12वीं के बाद जॉब ज्वाइन किया है और धीरे धीरे जॉब चेंज करते गए, आगे की पढ़ाई करते गए जॉब के साथ साथ, और आज वो आईएएस आईपीएस तक पहुंच गए हैं। तो ये आपकी मेहनत पे डिपेंड करता है। तो आप जितना जल्दी हो सके जिनको जॉब की जरूरत है वो पहले 12वीं के बाद अपनी compitition की तैयारी कर सकते हैं और कॉलेज अपनी प्राइवेट कर सकते हैं। कोई फर्क नहीं होता है रेगुलर कॉलेज में और प्राइवेट कॉलेज में, डिग्री होती है सिर्फ ग्रेजुएशन की, चाहे आप बीए करो, चाहे बीएससी करो, चाहे बीकॉम करो, चाहे आप रेगुलर करो चाहे प्राइवेट करो, कोई सा भी compitition एग्जाम प्राइवेट डिग्री से भी, रेगुलर डिग्री से भी, बीएससी से भी, बीए से भी, बीकॉम से भी आप आराम से दे सकते हैं। अगर आपको 12वीं के बाद अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना है तो आप 4 ईयर का बीएड वाला कार्यक्रम ले सकते हैं। 12वीं के बाद में आप एसटीसी कर सकते हैं, आप बीएससी करके, बीए करके या बीकॉम करके आगे आप बीएड कर सकते हैं, या पोस्ट ग्रेजुएशन करके और आप आगे कॉलेज लेक्चरर के लिए नेट क्वालिफाई कर सकते हैं, पीएचडी कर सकते हैं, वो एजुकेशन लाइन के लिए है। बाकी अगर आपको जल्दी जॉब चाहिए तो 12वीं के बाद आपको compitition तैयारी शुरू कर देनी चाहिए साथ साथ, और प्राइवेट आप कॉलेज कर सकते हैं। इससे अगर आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप अकेडमी के नंबर पर कॉल कर सकते हैं, नीचे एक नंबर दिया हुआ है। या अगर आप जयपुर के आसपास रहते हैं तो आप करियर काउंसलिंग के लिए बिल्कुल निःशुल्क आप कभी भी मेरे से आके मिल सकते हैं। ऑफिस का जो टाइम है, अकेडमी के नंबर पे कॉल करके आप कभी भी आके मिल सकते हैं। पेरेंट्स का स्वागत है, बच्चों का स्वागत है। जो पुराने स्टूडेंट मेरे जुड़े हुए हैं उनके छोटे भाई बहन के लिए अगर आप आना चाहते हैं, किसी भी तरह की अगर आपको गाइडेंस चाहिए तो आप यूट्यूब पर भी कमेंट कर सकते हैं, अकेडमी के नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं मैसेज, और इससे ज़्यादा जानकारी भी आप ले सकते हैं। इसी टॉपिक के ऊपर आगे आने वाले दिनों में मैं और भी कई क्लासें लेने लेकर आने वाला हूं, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, दूसरों को शेयर करिए, नए बच्चों तक जरूर भेजिए जिससे उनको भी इसका फायदा मिल सके। साथ में याद रखना दोस्तों, कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहां से चले हैं नई मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना था, अभी तो पूरी किताब बाकी है। तो आप यहाँ आके भी तैयारी कर सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन सारे बैचेज, फिजिकल तैयारी, हॉस्टल फैसिलिटी गर्ल्स बॉयज दोनों के लिए यहाँ भी है, जयपुर में भी सुविधा। और अगर आप ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो वहां से मामूली से खर्चे पे आप सारे कोर्सेज की तैयारी, आप रिकॉर्ड किए हुए वीडियोस, नोट्स, टेस्ट सीरीज, ये बिल्कुल नाम मात्र के शुल्क में देख सकते हैं। और अगर आपको सिर्फ यूट्यूब पे तैयारी करनी है तो लगातार मेरे वीडियो फॉलो करके भी आप तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों, कामयाबी हासिल करने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है, सही समय, सही सोच और सही तरीका। अगर आपके पास ये तीनों चीजें तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। जय हिंद।